यस, तो देखिए अभी हमने ट्रिग्नोमेट्री आइडेंटिटीज देख ली, ट्रिग्नोमेट्री फंक्शन देख लिया। नाउ अब हम देखने वाले science of trigonometry functions. Science of trigonometry functions ये हमारा हेडिंग है, है ना। इन क्वाड्रेंट्स, इन क्वाड्रेंट्स भी आप ऐसा बोल सकते हो, ठीक है। मतलब कि यहां पर क्या होगा ना कि हर क्वाड्रेंट में हर ट्रिग्नोमेट्री की फंक्शन की जो साइन है वो डिफरेंट होती है। कैसे, क्या साइन क्या होता है मैं आपको पहले ये समझाता हूं। देखिए जैसे कि हमने स्टैंडर्ड एंगल देखा, ये था जीरो, ये था नाइंटी, है ना, यहाँ था थर्टी, फोर्टी फाइव, सिक्सटी, ठीक है। जब आपने इनकी वैल्यूज निकाली, इनकी वैल्यूज तो आपने टेंथ क्लास में ही निकाल ली थी, तो इनके जब आपने वैल्यूज निकाली तो आपने एक बात नोटिस करी कि सारी की सारी वैल्यू, चाहे साइन हो, कॉस हो, टैन हो, कॉट हो, सेक हो, कोसेक हो, सबकी वैल्यूज क्या थी? पॉजिटिव थी। सबकी वैल्यूज क्या थी? पॉजिटिव थी। अब क्या होता है ना, second quadrant, third quadrant, fourth quadrant, यहां पर क्या होता है ना, कुछ ट्रिग्नोमेट्री पॉजिटिव होते हैं तो कुछ निगेटिव होते हैं। अगेन फिर थर्ड में भी कोई एक पॉजिटिव होगा, बाकी के सब निगेटिव रहेंगे। अगेन यहां पर भी ऐसा ही होगा। तो कौन से क्वाड्रेंट में कौन सा ट्रिग्नोमेट्री फंक्शन, कौन से क्वाड्रेंट में कौन सा ट्रिग्नोमेट्री फंक्शन पॉजिटिव आंसर देगा, पॉजिटिव वैल्यू देगा, और कौन से क्वाड्रेंट में कौन सा ट्रिग्नोमेट्री फंक्शन निगेटिव वैल्यू देखा, इसी चीज को अब हम इस वाले पार्ट में एनालिसिस करेंगे, ठीक है। सो देखिए सभी लोग पूरा ध्यान यहां पे रखना। अभी देखिए सबसे पहले क्या होता है ना, again this is our x axis and this is y axis, ठीक है, this is x axis and this is y axis. ये हो गया हमारा एक राइट एंगल ट्रायंगल, ठीक है, this is our right angle triangle. ये हो गया हमारा थीटा, ठीक है। ये जो लेंथ रहेगी मेरी, ये सभी को पता है ना, एक्स रहेगी, ठीक है ना। ये एक्स एक्सिस पे तो ये जो भी पॉइंट रहेगा ये क्या रहेगा, एक्स रहेगा, ठीक है। और अगेन ये जो पॉइंट रहेगा, ये जो रहेगा, ये कौन रहेगा आपका, वाई रहेगा, ठीक है। उसके बाद ये मैं बोलूंगा आर, क्या बोलूंगा मैं, आर। आर कौन है, देखिए आर की वैल्यू हो जाएगी ना under root of x square plus y square, अरे हाइपोटेनस साइड है ना यार, है ना। और आर को ना यहां पर एक चीज और बोलते हैं, that r is radius of circle, r is radius of circle, ठीक है भाई। नाउ उसके बाद देखिए अब मैं यहां पर आपको चीजें एनालाइज करूंगा, अपोजिट अपॉन हाइपोटेनस, हमने सारी सब चीजें पढ़ ली थी। सो अभी देखिए Sine theta is equal to कितना होता है? अपोजिट अपॉन हाइपोटेनियस। अपोजिट ये थीटा रहेगा, ठीक है। आर रेडियस है तो ये बात याद रखिएगा, आर हमेशा पॉजिटिव रहेगा, है ना। आर हमेशा क्या रहेगा? पॉजिटिव ही रहेगा, because radius of the circle है, तो वो कभी निगेटिव हो नहीं सकता, ठीक है। तो यहाँ हमेशा जब मैं ये ट्रायंगल अभी मैं सेकंड क्वाड्रेंट में भी ड्रॉ करूंगा, थर्ड क्वाड्रेंट में भी ड्रॉ करूंगा, फोर्थ क्वाड्रेंट में भी ड्रॉ करूंगा, हर क्वाड्रेंट में आर हमेशा पॉजिटिव रहेगा, ठीक है। So now sine theta is equal to क्या होगा? अपोजिट अपॉन हाइपोटेनियस। अपोजिट मतलब वाई और अगेन हाइपोटेनियस मतलब R. Again cos theta is equal to कितना रहेगा? एडजेसेंट अपॉन हाइपोटेनियस मतलब एक्स अपॉन आर, ठीक है। और again tan theta is equal to बोले कितना आ जाएगा? अपोजिट अपॉन एडजेसेंट मतलब कि y अपॉन एक्स। नाउ अब आपको कॉट, सेक और कोसेक निकालने की नीड नहीं है। क्यों? बिकॉज सेक कोसेक थीटा क्या हो जाएगा? R upon y. Sec theta क्या हो जाएगा? आर अपॉन एक्स। और कॉट थीटा क्या हो जाएगा? एक्स अपॉन वाई। इसका रेसिप्रोकल ही होता है ना, सभी को पता है ना। चलिए फर्स्ट क्वाड्रेंट है तो बता ही देता हूं। बोलिए कोसेक थीटा का वैल्यू कितना हो जाएगा? हमको सिंपली क्या करना है, इसको रेसिप्रोकल करना है, मतलब रेसिप्रोकल है ना, एक दूसरे के इनवर्स है ना भाई। सो कितना हो जाएगा बोलिए? आर अपॉन वाई, ठीक है। अगेन बोलिए कॉस थीटा मतलब sec theta is equal to ये कितना हो जाएगा बोलिए? आर अपॉन एक्स. हाँ अगेन बोलिए cot theta is equal to कितना हो जाएगा बोलिए? X upon y. So first quadrant में तो हमको ऐसे ही पता था कि सबके सब वैल्यूज पॉजिटिव होती है, पर मैंने आपको एक बार फिर से ये चीज बता दी निकाल के। तो यहां पर मैं फर्स्ट क्वाड्रेंट में क्या लिखता हूं कि ऑल ट्रिग्नोमेट्री है ना, all trigonometry functions are positive, all trigonometry functions are positive. कहां पर? In the first quadrant, in the first quadrant all trigonometry functions are positive. अब मैं सेकंड क्वाड्रेंट में भी चेक करूंगा, ठीक है। सो नाउ आपको चेक करने के लिए ना सिर्फ साइन कॉस टैन को चेक करना है, आपने सेक कोसेक कॉट को चेक करने की नीड नहीं है कि बिकॉज अगर साइन निगेटिव है तो कोसेक भी निगेटिव आ जाएगा, क्योंकि वो एक दूसरे के क्या है, रेसिप्रोकल है। याद रखना साइन और कोसेक भाई है, साइन और कोसेक भाई है, सिमिलरली टैन और कॉट भाई है, कॉस और सेक भाई है। तो अगर एक निगेटिव तो दूसरा भी निगेटिव, एक पॉजिटिव तो दूसरा भी पॉजिटिव। क्लियर? नाउ अब देखिए second quadrant, we all know that this is second quadrant, बहुत बार चर्चा हो चुकी इसके भी। अब मैं यहां पर एक ट्रायंगल ड्रॉ कर रहा हूं, ये हो गया मेरा right angle triangle and this is my theta, ठीक है। अगेन ये जो लेंथ रहेगी वो क्या रहेगी, वाई, कोऑर्डिनेट्स वाई रहेगा ना, ये जो कोऑर्डिनेट रहेगा ये क्या रहेगा, वाई, और ये क्या रहेगा, माइनस एक्स।
निगेटिव साइड है ना, नहीं समझे क्या? समझ गए ना? सो ये क्या रहेगा, निगेटिव, और ये again radius, radius will be positive, radius कभी निगेटिव नहीं होगा भाई, ठीक है। सो देखिए अगेन बोलिए sine theta is equal to क्या होता है, अपोजिट अपॉन हाइपोटेनियस, मतलब कि वाई अपॉन आर, ठीक है। साइन पॉजिटिव है, कोसेक पॉजिटिव है, लिखने की नीड ही नहीं है, ठीक है। आप चाहो तो बाजू में लिख दो, एक दो प्रॉब्लम अभी क्वाड्रेंट चल रहा है इसलिए बता देता हूं। तो आर अपॉन वाई, ठीक है। कॉस थीटा कितना हो जाएगा, एडजेसेंट अपॉन हाइपोटेनियस, तो कितना हो जाएगा बोलिए, माइनस एक्स अपॉन आर, यानी कि सेक भी अगर कोसेक का भी अगर आप कॉस का वैल्यू अगर आप चेक कर रहे होंगे तो यहाँ पर वो क्या आ गया है, निगेटिव आ गया है, और अगर कॉस यहाँ निगेटिव है तो सेक भी क्या हो जाएगा, बाय डिफॉल्ट निगेटिव हो जाएगा। तो सेक थीटा का वैल्यू कितना आ गया बोलिए, R upon minus X. Similarly बोलिए टैन थीटा क्या हो जाएगा, अपोजिट अपॉन एडजेसेंट, यानी कि वाई अपॉन माइनस एक्स। तो अपने आप देखिए टैन निगेटिव हो गया तो कॉट भी क्या हो जाएगा, निगेटिव हो जाएगा। ये बात आप हमेशा याद रखना फ्रैक्शन की, अगर ए अपॉन बी आप माइनस ए अपॉन बी लिखो या ए अपॉन माइनस बी लिखो या आप माइनस ए अपॉन बी लिखो, तीनों का मतलब सेम होता है, ठीक है, तीनों का मतलब सेम होता है। फ्रैक्शन में माइनस ऊपर लिखो, नीचे लिखो, बीच में लिखो, कोई प्रॉब्लम नहीं, ठीक है भाई। आप <clears throat> so now again I hope ये बात अभी सबको क्लियर हो गई होगी। तो आपका जो नोटिफिकेशन, आपका जो, अ, ये है, अगर आप इस चीज को ऑब्जर्व कर रहे होंगे, ऑब्जर्वेशन जो आपका बता रहा है कि सेकंड क्वाड्रेंट में साइन क्या है, पॉजिटिव है, कोसेक को बोलने की नीड नहीं होती है। फिर बोल रहा हूं आपको इन तीनों को ही चेक करना है, क्योंकि इसका भाई ये है, इसका भाई ये है, इसका भाई ये है, ये पॉजिटिव तो वो पॉजिटिव, ये निगेटिव तो वो निगेटिव, ये निगेटिव तो वो निगेटिव, ये पॉजिटिव तो वो पॉजिटिव। तो आपको सिर्फ साइन कॉस टैन को ही चेक करना है, ठीक है। तो साइन पॉजिटिव है और बाकी के सब क्या है, निगेटिव है, मतलब कि कॉस और टैन क्या है, निगेटिव है। तो यहां पर हम देखिए क्या लिखते हैं, साइन थीटा इज पॉजिटिव, ठीक है। अब फिर से थर्ड क्वाड्रेंट में चेक कर लेते हैं, अगेन वही कॉन्सेप्ट, यहां पर भी मैं एक राइट एंगल ट्रायंगल ड्रॉ कर लूंगा। अगेन ये मेरा हो जाएगा थीटा, ये माइनस एक्स और ये इस बार माइनस वाई हो जाएगा। समझ में आया क्या? बिकॉज अब ये निगेटिव साइड हो गई ना भाई, तो माइनस एक्स तो रहेगा ही और माइनस वाई भी रहेगा। चेक करिए, बोलिए, हाँ चलिए बताइए, sine theta is equal to again बोलिए opposite upon hypotenuse, R negative नहीं रहेगा भाई, है ना। सो कितना हो जाएगा, minus y upon R. Cos theta बोलिए कितना हो जाएगा, माइनस एक्स अपॉन आर, है ना, माइनस एक्स अपॉन आर, अरे adjacent upon hypotenuse, and tan theta is equal to again opposite upon adjacent, मतलब कि minus y upon minus x, so minus से माइनस कैंसल हो गया। सो ये मेरा क्या आ गया, वाई अपॉन एक्स आ गया। तो अब देखिए sine negative, cos negative, tan क्या आया, पॉजिटिव आया, यानी कि in the third quadrant tan क्या रहेगा, पॉजिटिव रहेगा। टैन क्या रहेगा? पॉजिटिव रहेगा। और साइन और कॉस क्या रहेगा? निगेटिव रहेगा। ठीक है, अब फिर से देखिएगा, अब लास्ट क्वाड्रेंट का बचा है वो भी मैं आपको निकाल के बता देता हूं। ठीक है भाई, नाउ अगेन फोर्थ क्वाड्रेंट का चेक कर रहे थे यहाँ पे, बोलिए फोर्थ क्वाड्रेंट है ना, अगेन ट्रायंगल ड्रॉ कर लीजिए भाई, सेम कॉन्सेप्ट बिल्कुल। ये रहा मेरा राइट एंगल ट्रायंगल, ये पॉजिटिव, ये negative, negative side of the Y axis है ना, और आर इज पॉजिटिव। अगेन बोलिए sine theta is equals to opposite upon hypotenuse, opposite upon hypotenuse, ठीक है भाई, minus y upon r, cos theta is equals to बोलिए एक्स अपॉन आर है ना, adjacent upon hypotenuse, tan theta is equals to बोलिए अपोजिट अपॉन एडजेसेंट। आपने ऑब्जर्व क्या किया, साइन निगेटिव आया, टैन निगेटिव आया, लेकिन कॉस क्या आया, पॉजिटिव आया। तो कॉस क्या रहेगा यहाँ पे, कॉस थीटा इज पॉजिटिव रहेगा। कहां पर, फोर्थ क्वाड्रेंट में। सो, अब मैं आपको फिर से एक चीज बताऊंगा, फर्स्ट क्वाड्रेंट में ऑल ट्रिग्नोमेट्री फंक्शंस की साइंस क्या होती है, पॉजिटिव, यानी कि इनकी जो एंगल्स की वैल्यू आती है वो हमेशा पॉजिटिव आती है। सेकंड क्वाड्रेंट में जब आप वैल्यू निकालेंगे साइन 120, साइन 135, मैं आपको आगे निकालना सिखाने वाला हूं, ठीक है। तो जब आप उनकी वैल्यूज निकालते हो तो उनकी वैल्यूज क्या आती है, हमेशा निगेटिव, साइन थीटा की वैल्यू पॉजिटिव आएगी, लेकिन जब आप कॉस 120 की वैल्यू, टैन 120 की वैल्यू निकालेंगे तो निगेटिव आएगी। थर्ड क्वाड्रेंट में टैन पॉजिटिव है, थर्ड क्वाड्रेंट के स्टैंडर्ड एंगल अभी हमने देखे थे 210, 225, 240 है ना। तो जब आप टैन 225 निकालेंगे, टैन 240 निकालेंगे तो वो पॉजिटिव आएंगे, लेकिन साइन 240, कॉस 240 निगेटिव देंगे। वो कैसे देंगे वो मैं हमको देखने वाले हैं, हम अलाइड एंगल्स का अभी हम फॉर्मूला देखेंगे। फोर्थ क्वाड्रेंट के देखे थे हमने स्टैंडर्ड एंगल 300, 315, 330। तो जब उनकी वैल्यू निकालेंगे तो साइन 330 की निकालेंगे तो वो निगेटिव देगा, क्योंकि फोर्थ क्वाड्रेंट में कॉस क्या रहता है, साइन क्या रहता है, निगेटिव। लेकिन कॉस 330 की जब आप निकालेंगे तो वो आंसर मेरा पॉजिटिव आएगा। आई होप इतनी बात सबको क्लियर हो गई होगी, ठीक है। तो <clears throat> यहां पर मैं आपको एक चीज बता देता हूं कि all are positive in the first quadrant, sine is positive in the second quadrant, tan is positive in the third quadrant, cos is positive in the fourth quadrant. I hope ये हमने अभी डिराइव किया, ठीक है। So all trigonometry functions are positive in the first, sine sine trigonometry function is positive in the second, tan trigonometry function is positive in the third, cos trigonometry function is positive in the fourth. Sine positive है मतलब कॉस और टैन क्या है, निगेटिव है।
यहां पर टैन पॉजिटिव है, इसका मतलब साइन और कॉस क्या है, निगेटिव है। कॉस पॉजिटिव है मतलब साइन और टैन क्या है, निगेटिव है। और इसको याद रखने के लिए एक फ्रेज बनाया था, मैं अभी रफ कर रहा हूं इसको, आप इसको लिख लेना, ठीक है, वीडियो को पॉज करके इसको लिख लीजिए। <clears throat> और जब इसको याद रखने के लिए एक फ्रेज बनाया गया था कि और add sugar to coffee, ठीक है, add sugar to coffee, add sugar to coffee, ये एक फ्रेज बनाया था सो that सबको साइन याद रखने के लिए एक वो मेमोरी मैप जिसको हम कहते हैं, तो ये मेमोरी मैप बनाया गया था, है ना। ऐड मतलब पहले क्वाड्रेंट में ऑल आर पॉजिटिव, ठीक है, शुगर मतलब सेकंड क्वाड्रेंट में sine is positive, TO2 मतलब थर्ड क्वाड्रेंट में टैन इज पॉजिटिव, और कॉफी मतलब फोर्थ क्वाड्रेंट में कॉस इज पॉजिटिव, ठीक है। वो फ्रेज वगैरह तो बनाए गए हैं, लेकिन मैं आपको बोलूंगा क्योंकि आपको इसका दो साल तीन साल, इवन जब आप एमबीए के लिए जाएंगे और आप जब एमबीए की सीईटी वगैरह देंगे, एंट्रेंस देंगे, एमबीए के एंट्रेंस देंगे, और इलेवन ट्वेल्थ तो रहेगा ही, अगर एमबीए के लिए भी ये सारी चीज़ें आपको काम में आएगी। तो मैं ये बोलूँगा कि फ्रेज तो है, लेकिन आप विदाउट फ्रेज इसको याद रखने की कोशिश करिए। All sine tan cos, all are positive in the first quadrant, sine theta is positive in the second quadrant, tan theta is positive in the third quadrant and cos theta is positive in the fourth quadrant, ठीक है। सो आप इसको नोट करिए। यस, देखिए अलाइड एंगल फार्मूला है ना, अभी हम देखने वाले हैं allied angle formula. Allied angle formula किसको बोलते हैं, ये आपने देख के आए थे टेंथ में, पर इसके कुछ छोटे से ही फॉर्मूले आपने देख के आए थे। आपने टेंथ में फॉर्मूले देखे थे कि साइन 90 माइनस थीटा कितना होता है, cos theta, sine 90 minus theta cos theta. Second आपने देखा था कि कॉस 90 माइनस थीटा बोलिए कितना होता है, साइन थीटा। सिमिलरली थर्ड देखा था आपने कि tan 90 minus theta is equals to cot theta. Fourth देखा था आपने, बोलिए cot 90 minus theta is equals to tan theta. Fifth देखा था आपने sec 90 minus theta is equals to cosec theta and sixth cosec 90 minus theta is equals to sec theta, ठीक है। सो ये छह फॉर्मूले आप देख के आए थे टेंथ से। अब इसके आगे के फॉर्मूले और है अलाइड एंगल्स में, है ना। आज हमने स्टैंडर्ड एंगल देखे थे, ठीक है, स्टैंडर्ड एंगल भी देखे हमने, और हमने जो 90, 180 जो देखा था, 270, तो उनके लिए भी फॉर्मूले हैं। अच्छा, आपने देखा ना, ये अलाइड एंगल 90 के लिए है, जैसे मैंने आपको बता दिया था।
कि ये है आपका कौन? जीरो, ठीक है, ये है आपका कौन? 90, ये है आपका कौन? 180, ये है आपका कौन? 270 और ये है आपका कौन? 360। ठीक है भाई, 180, 270, 360। अब आपने जो फॉर्मूले देखे थे वो कौन से देखे थे? 90 माइनस थीटा के देखे थे, ठीक है। अब इलेवन ट्वेल्थ में क्या होता है ना, फॉर्मूले बहुत सारे हैं, टोटल 48 अलाइड एंगल्स फॉर्मूले, कितने? 48। और मैं अभी आपको इस पार्ट में पूरे 48 के 48 फॉर्मूले समझा दूंगा। उसकी ट्रिक है, आपको मैं सिर्फ 10-12 फॉर्मूले समझाऊंगा, आपको पूरी ट्रिक समझ में आ जाएगी कि फॉर्मूले बनाने कैसे है। ठीक है भाई, अब देखिए फॉर्मूले कौन से कौन से रहेंगे। 90 माइनस थीटा के हमने टेंथ में ही देख लिए थे, 90 प्लस थीटा के रहेंगे, 180 माइनस थीटा के रहेंगे। आपको याद होगा जैसे हमने स्टैंडर्ड एंगल निकाले थे, कैसे करके निकाले थे, एक तो 90 प्लस 30 किया था या तो 180 माइनस 30 किया था। सिमिलरली जब हमने थर्ड क्वाड्रेंट के स्टैंडर्ड एंगल निकाले थे तो उसको हमने क्या किया था, 180 प्लस 30 किया था या तो 270 माइनस 30 किया था। सिमिलरली फोर्थ में भी 270 प्लस 30, 360 माइनस 30। तो अब यहाँ पे फॉर्मूले भी देखिए वैसे ही रहेंगे, 90 plus theta, 180 minus theta, 180 plus theta, 270 minus theta, 270 plus theta, 360 minus theta and 360 plus theta. तो एक ट्रिग्नोमेट्री फंक्शन के टोटल आठ फॉर्मूले रहेंगे। देखिए कौन से कौन से, 90 माइनस थीटा, ठीक है। अब जो भी फर्स्ट क्वाड्रेंट के एंगल्स रहते हैं वो 90 से कम होते हैं, 90 से छोटे होते हैं, तो यहां पर कौन से एंगल लाया करेंगे, 90 माइनस थीटा। अब जो सेकंड क्वाड्रेंट में एंगल होते हैं वो 90 से क्या होते हैं, बड़े, इसलिए 90 प्लस थीटा, और 180 से क्या होते हैं, छोटे, यानी कि 180 माइनस थीटा, ठीक है। सेकंड अगेन, अब जो थर्ड क्वाड्रेंट में एंगल होते हैं वो 180 से क्या होते हैं, बड़े, और 270 से क्या होते हैं, छोटे। देखिए मैं आप सबको एक बात बोलना चाहूंगा, प्लीज अगर आपको कोई भी व्हाट्सएप पे मैसेज आ रहा है, इंस्टाग्राम का कोई नोटिफिकेशन आ रहा है, उसको प्लीज मत देखिए। सारे विंडोज आपके मोबाइल स्क्रीन के, कंप्यूटर स्क्रीन के, जिसमें भी आप वीडियो देख रहे हो, बंद करिए और पूरा फोकस इस वीडियो पर रखिए। ये मतलब बहुत ज़्यादा आपको काम में आएगा, कॉन्सेप्ट बहुत ज़्यादा काम में आएगी। एक बार ये कॉन्सेप्ट आपकी स्ट्रांग हो गई, आपको इलेवन ट्वेल्थ में ये छोटी-छोटी बातों के लिए बिल्कुल भी डरना नहीं पड़ेगा। कई स्टूडेंट्स को मैंने आज भी देखे हैं, हमारे पास, मेरे पास कई स्टूडेंट्स क्लासेस, दूसरी क्लासेस ड्रॉप करके हमारे यहाँ क्लासेस लगाने आते हैं, उनको ये बेसिक नॉलेज भी नहीं दिया होता है वहाँ पे, और वहाँ पर भी ये जो चीज़ें उनको रटना पड़ता है। रटने की कोई गरज ही नहीं है, कोई ज़रूरत नहीं है, हम इसको समझ लेंगे और ट्रिक एक बार समझ लेंगे, आपको पूरे 48 फॉर्मूले बिल्कुल माइंड में घूमते रहेंगे, अपने आप अपने आप वो चलेंगे, आपको कुछ नहीं करना है, वो ट्रिक अप्लाई करनी है, फॉर्मूला बाहर, ट्रिक अप्लाई की, फॉर्मूला बाहर, ठीक है। तो ट्रिक समझ लो एक बार अच्छे से। अगेन 180 अब जो थर्ड क्वाड्रेंट में एंगल रहेंगे वो क्या रहेंगे, 180 प्लस थीटा रहेंगे। और अगेन यहां पर क्या रहेंगे, 270 क्या रहेंगे, माइनस थीटा रहेंगे। अगेन क्या रहेंगे, अब जो फोर्थ क्वाड्रेंट में एंगल है वो क्या रहेंगे, 270 से बड़े और 360 से छोटे, यानी कि 270 प्लस थीटा एंड 360 माइनस थीटा। और जब आपका एक सर्कल कंप्लीट हो जाता है तो जब दूसरा सर्कल चालू होता है तो अब एंगल जो होते हैं वो 360 से भी क्या होते हैं, बड़े होते हैं, यानी कि यहां पर क्या हो जाएगा, 360 प्लस थीटा हो जाएगा। ठीक है, अब हम साइन 90 माइनस थीटा तो देखा था भाई हमने, अब हम देखेंगे sine 90 plus theta, sine 180 minus theta, sine 180 plus theta, 270 minus theta, sine 270 plus theta, sine 360 minus theta and sine, sine 360 plus theta. ये सारे फॉर्मूले देखेंगे। मैं आपको फिर बोल रहा हूं, बहुत से लोगों को यहां पर अभी भी प्रॉब्लम है। मैं चाहता हूं कि जितने भी स्टूडेंट्स हम लोगों से जुड़े ऑनलाइन से, उन लोगों को ये प्रॉब्लम बिल्कुल नहीं होनी चाहिए। छोटी-छोटी बातें उनकी बहुत ज़्यादा अच्छे से क्लियर हो जानी चाहिए। ठीक है, सो आप देखिए <clears throat> ये हो गया हमारा। ठीक है भाई, नाउ इसमें तीन रूल है, कोई भी फॉर्मूला बना लो, आपको वो तीन रूल अप्लाई करना है, खेल खत्म, फॉर्मूला बाहर। और बहुत सिंपल रूल है, तीन भी नहीं दो ही रूल बोलूंगा आपको तो मैं। पहला रूल है फाइंड साइन। पहला रूल क्या है, फाइंड साइन। साइन अभी देखा था हमने प्रीवियस लेक्चर में, है ना, प्रीवियस पार्ट में देखा था। क्या देखा था बोलिए, कि all are positive in the first quadrant, sine is positive in the, uh, second quadrant, sine है तो कोसेक भी क्या रहेगा, पॉजिटिव रहेगा। ठीक है भाई, अगेन <clears throat> हाँ बोलिए, थर्ड में क्या था, tan is positive in the and cot is positive in the. Similarly sec is, uh, cos is positive in the fourth quadrant and sec is also positive in the fourth quadrant. ठीक है, तो ये सारी चीजें हमने देख ली थी, अभी देखी थी। सो, पहला काम क्या करना है, फाइंड साइन। दूसरा काम क्या करना है आपको, देखिए अगर आपके फॉर्मूले में 90 और 270 इन्वॉल्व है तो, अगर आपके फॉर्मूले में 90 और 270 इन्वॉल्व है तो आपको करना है चेंज। क्या करना है, चेंज। किसको चेंज करना है, अगर आपके फॉर्मूले में साइन है तो आप उसको चेंज कर देंगे कॉस में, अगर आपके फॉर्मूले में कॉस है तो आप उसको चेंज कर देंगे साइन में। देखिए मैंने एरो का मुंह दोनों तरफ लगाया है, है ना, इंटरचेंज का सिंबल है वो, ठीक है। Sine will change in cos and cos will change in sine. Again अगर टैन आपके फॉर्मूले में है तो टैन चेंज हो जाएगा कॉट में और कॉट चेंज हो जाएगा टैन में। सिमिलरली अगर आपके फॉर्मूले में सेक है तो सेक चेंज हो जाएगा कोसेक में और कोसेक चेंज हो जाएगा सेक में, ठीक है, याद है ना, सेक 90 माइनस थीटा, सेक काय में कन्वर्ट हो रहा था? कोसेक में, और कोसेक काय में कन्वर्ट हो रहा था? सेक में। क्योंकि इफ यू रिमेंबर, मैंने बिल्कुल स्टार्टिंग में आ, मतलब जो ट्रिग्नोमेट्री सीरीज का पार्ट टू था उसमें मैंने आपको ट्रिग्नोमेट्री टेबल बताया था, जो आप लोगों ने भी पहले भी देखा है, एंगल्स की वैल्यू वाला टेबल। उसमें अगर आपको याद होगा, पहले आप साइन की वैल्यू निकालते हो और साइन की वैल्यू निकालने के बाद आप कॉस की वैल्यू निकालते हो, और कॉस की वैल्यू निकालने के लिए आप करते क्या थे, साइन को क्या करते थे, इंटरचेंज, साइन को ही टर्न करते थे ना, साइन को ही घुमाते थे। फिर आप टैन की निकालते थे और कॉट की निकालने के लिए अगेन आप क्या करते थे, टैन को ही रिवर्स करते थे। सिमिलरली फिर आप सेक की निकालते थे वन अपॉन कॉस करके, और फिर कोसेक की निकालने के लिए आप सेक को ही क्या करते थे, टर्न करते थे। याद आ रहा है? इसीलिए sec 90 minus cosec 90 minus theta sec होता है, सेक 90 माइनस थीटा कोसेक होता है, क्योंकि सेक के लिए कोसेक को घुमाते हैं और कोसेक के लिए सेक को घुमाते हैं, टैन के लिए कॉट को घुमाते हैं, कॉट को टैन के लिए, इसीलिए ये होता है। सो, इसीलिए साइन कॉस में चेंज होगा, टैन कॉट में चेंज होगा और सेक कोसेक में चेंज होगा। ठीक है, ये भी आपको लॉजिक समझ में आया होगा कि ऐसे ही क्यों चेंज करना है। वैसे तो हमने देखा ही था कि साइन कॉस में होता है, कॉस साइन में होता है, टैन कॉट में, कॉट टैन में, सेक कोसेक में, ये टेंथ में आपने देखा ही था, पर ये क्यों होता है इसका भी रीजन मैंने आपको अभी बता दिया है। नाउ अगर आपके फॉर्मूले में याद रखिएगा 180 या 360 आता है तो आप क्या कर देंगे, नो चेंज। क्या कर देंगे आप, नो चेंज। नो चेंज का मतलब आपका साइन जो रहेगा वो साइन ही रहेगा, वो कन्वर्ट नहीं होगा। अगर आपके पास कॉस है तो वो आपका कॉस ही रहेगा, वो चेंज नहीं होगा। ठीक है, अगेन आपका अगर टैन है तो वो टैन ही रहेगा, चेंज नहीं होगा। ठीक है, सो अगर आपके फॉर्मूले में 180 या 360 इन्वॉल्व है तो ठीक है। अब वो 180 प्लस थीटा रहने दो या वो 180 माइनस, 360 प्लस रहने दो, 360 माइनस, 90 माइनस 90 प्लस, 270 प्लस 270 माइनस, आपको सिर्फ ये 90 और 270 देखना है। कई बुक्स में और कई लोग ऐसा भी बोलते हैं, वो भी करेक्ट है, कि 90 और 270 इज बेसिकली वाई एक्सिस के एंगल है। तो जब भी वाई एक्सिस के एंगल आते हैं तो हमारा ट्रिग्नोमेट्री चेंज हो जाता है, और जब भी एक्स एक्सिस के एंगल इन्वॉल्व होते हैं तो वो नो चेंज होता है। ठीक है, सो ये तीन रूल है, सिंपल सिंपल, तीन भी नहीं है, एक ही रूल है। पहला ये रूल है और उसके बाद में ये दो रूल में से एक तो ये फिट होगा या तो यही फिट होगा, दोनों एक साथ कभी भी फिट होंगे नहीं। तो बेसिकली दो ही रूल है हमारे लिए। अब मैं आपको 10 से 12 फॉर्मूले निकाल के बताऊंगा, 10 से 12 15 जितने हो सकते हैं उतने बताऊंगा, लेकिन बचे हुए जो फॉर्मूले हैं वो आप मेरे को होमवर्क करके भेजेंगे, व्हाट्सअप मेरे को डीएम करेंगे। ठीक है, सो नाउ अब देखिए, पूरा ध्यान अभी यहां पे रखिएगा।
बहुत अच्छे से समझना, फिर बोलूँगा अगर कोई विंडो ओपन है तो बंद कर दीजिए, ठीक है। अब यहाँ से ये फॉर्मूले को बहुत अच्छे से समझ लीजिए। कई लोगों को यहाँ पर प्रॉब्लम है बेटा, मैं नहीं चाहता कि आपको किसी भी प्रकार का कोई भी प्रॉब्लम फेस करना पड़े, ठीक है। सो देखिए, पहला, अगर मैं आपसे बोलूं कि साइन 90 प्लस थीटा का मेरे को फॉर्मूला बताइए, अब आप रूल कैसे अप्लाई करेंगे? सबसे ये फर्स्ट रूल है मेरा, है ना, ये फर्स्ट रूल है। फर्स्ट रूल क्या करना है? फाइंड साइन। साइन कैसे फाइंड करते हैं? देखिए 90 प्लस थीटा कौन से क्वाड्रेंट में लाई करता है? ये सेकंड क्वाड्रेंट है, ये थर्ड क्वाड्रेंट है, कई बार बता चुके हैं, सब, सब कुछ बहुत सारी बार चर्चा हो चुकी है, ठीक है। सो 90 plus theta lies in the second quadrant. ये कौन से क्वाड्रेंट में लाई करता है? Second quadrant. सेकंड क्वाड्रेंट में साइन की साइन क्या होती है? सेकंड क्वाड्रेंट में साइन क्या होता है? पॉजिटिव। साइन क्या होता है? पॉजिटिव। तो ये मैंने लिख दिया पॉजिटिव, ठीक है। अब फॉर्मूले में अगर 90 है, मैंने फिर बोला था 90 प्लस थीटा रहने दो या 90 माइनस थीटा रहने दो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर 90 है तो आपको क्या करना है? चेंज। साइन चेंज करना है काय में? कॉस में। तो इसका मेरा आंसर क्या आ जाएगा? Cos theta. समझ में आया कैसे किया, है ना? सबसे पहले साइन फाइंड की, प्लस साइन हमेशा इसकी फाइंड होगी, आने वाला कोई भी आंसर रहो उसकी फाइंड नहीं करना है। ये मत बोलना कि सर कॉस तो सेकंड क्वाड्रेंट में निगेटिव है, कॉस की साइन नहीं फाइंड करना है मेरे को, साइन किसकी फाइंड करना है? साइन की, जो जिसका फॉर्मूला बनाना है, जिसके लिए फॉर्मूला बनाना है, उसकी साइन फाइंड आउट करनी है मेरे को। क्लियर होगी बात? नाउ अगेन सेकंड, अगेन देखिए ध्यान से, पूरा ध्यान क्वेश्चन में। हाँ। अगेन अगर मैं आपसे बोलूं कि मेरे को cos 90 plus theta find out करके बताइए, अब आप क्या बोलेंगे? अगेन 90 प्लस थीटा कौन से क्वाड्रेंट में लाई करता है? सेकंड क्वाड्रेंट में लाई करता है। 90 प्लस थीटा कौन से क्वाड्रेंट में लाई करता है? सेकंड क्वाड्रेंट में कर रहा है ना। और सेकंड क्वाड्रेंट में कॉस की साइन क्या होती है? निगेटिव होती है। क्या होती है? निगेटिव, क्योंकि वहाँ पर पॉजिटिव कौन है? साइन पॉजिटिव है। वहाँ पर पॉजिटिव कौन है? साइन। ठीक है, पहले मैंने ये साइन फाइंड आउट कर दी। अब उसके बाद 90 है तो मेरे को क्या करना है? चेंज। अगर मेरे फॉर्मूले में 90 है तो मेरे को क्या करना है? चेंज। और कॉस रहेगा तो काय में चेंज होगा? साइन में, है ना। सो मेरा आंसर कितना आ जाएगा? Minus sine theta. समझ में आया क्या सभी को? ठीक है, थर्ड देखिए, Tan 180 माइनस थीटा, ठीक है। मैं रैंडमली कोई भी फॉर्मूले आपको बता रहा हूं, बस आपको रूल्स कैसे समझने हैं मैं रूल्स आपको समझा दूंगा। ये रूल्स है हमारे, ये रूल्स यूज कैसे करने हैं, एक बार आपको ये थोड़ी प्रैक्टिस हो गई फिर आप कोई भी फॉर्मूला अपने मन से बना सकते हो, ठीक है। सो नाउ अब 180 माइनस थीटा मेरे को इसका फॉर्मूला बताना है, कैसे करूंगा मैं। सबसे पहला रूल क्या है, फाइंड साइन, ठीक है। So find sine 180 minus theta lies in the second quadrant. Second quadrant में tan की साइन क्या होती है, निगेटिव, क्योंकि वहां पर पॉजिटिव कौन है, साइन, वहां पर पॉजिटिव कौन है, साइन, तो ये क्या हो गई, निगेटिव। मेरे को tan की साइन फाइंड करना था, ठीक है ना, वो मैंने कर दी। अब 180 है अगर मेरे फॉर्मूले में तो मैं क्या करूंगा, नो चेंज। मैं क्या करूंगा, नो चेंज। नो चेंज का मतलब, नो चेंज का मतलब tan tan में रहेगा, साइन साइन में रहेगा, कॉस कॉस में रहेगा, यानी कि इसका जो मेरा आंसर आएगा वो क्या रहेगा, माइनस tan थीटा। ध्यान से सुनना, ये जो थीटा आता है ना, ये थीटा और ये थीटा सेम होता है, ये थीटा ये थीटा सेम होता है, ये थीटा और ये थीटा सेम होता है। बिकॉज ये मैं इसलिए बता रहा हूं क्योंकि जब मेरे को इनकी वैल्यूज निकालनी है तब आपको ये चीजें समझ में और अच्छे से आ जाएगी। लेकिन अभी आप याद रखिए ये थीटा सेम है। अगर यहां x लिखूंगा तो यहां पे x आ जाएगा, यहां y लिखूंगा तो यहां y आ जाएगा, यहां z लिखूंगा तो z आ जाएगा, ओमेगा लिखूंगा तो ओमेगा आ जाएगा। क्लियर होगी बात, ठीक है। जो भी एंगल रहेगा, एंगल थीटा में मेजर किया है, एंगल ओमेगा में मेजर किया है, एंगल किसी भी इसमें वेरिएबल में मेजर करने दो, वो वेरिएबल हमको भी फॉर्मूले में लिखना है। क्लियर होगी बात। अगेन फोर्थ नंबर, ठीक है, देखिए <clears throat> कॉट 180 प्लस थीटा, ध्यान से देखिएगा, कॉट 180 प्लस थीटा। अगेन देखिए 180 प्लस थीटा कौन से क्वाड्रेंट है, पहला रूल क्या है, फाइंड साइन, है ना। सो 180 प्लस थीटा कौन सा क्वाड्रेंट है, थर्ड क्वाड्रेंट है। 180 प्लस थीटा कौन सा क्वाड्रेंट है, थर्ड क्वाड्रेंट है। थर्ड क्वाड्रेंट में कॉट की साइन क्या है, पॉजिटिव। थर्ड क्वाड्रेंट में कॉट की साइन क्या है, पॉजिटिव, क्योंकि वहां पर तो टैन और कॉट दोनों क्या है, पॉजिटिव है ना। और क्योंकि 180 है तो हमको क्या करना है, नो चेंज, मतलब कि कॉट, यहां पे मैंने कॉट का लिखा नहीं है, लेकिन इसका मतलब ये मत समझना कि कॉट मतलब कॉट, कॉट मतलब कुछ होता नहीं है, कॉट सेक कोसेक सब एक ही है यहाँ पे भी, तो कॉट चेंज होगा नहीं। सो क्या आ जाएगा मेरा answer, plus cot theta. Again एक और देखिए फिफ्थ नंबर, अगेन बोलिए cos 270 plus theta, cos 270 plus theta. देखिए cos 270 plus theta, 270 plus theta कौन थे, पहला रूल क्या है, फाइंड साइन। 270 प्लस थीटा कौन सा quadrant, 270 plus theta fourth quadrant. Fourth quadrant में कॉस क्या है, पॉजिटिव है। फोर्थ क्वाड्रेंट में कॉस क्या है, पॉजिटिव है, पहले ही लिख दिया मैंने, ठीक है। वैसे पॉजिटिव लाइन लिखने की जरूरत नहीं है, लेकिन क्योंकि अभी हम कॉन्सेप्ट को बना रहे हैं, डेवलप कर रहे हैं, इसलिए मैं ये सारी चीजें आपके सामने डिस्कस कर रहा हूं।
तो 270 प्लस थीटा कौन सा क्वाड्रेंट? Fourth quadrant. Fourth quadrant में कॉस की साइन क्या रहती है? पॉजिटिव। फोर्थ क्वाड्रेंट में कॉस की साइन क्या रहती है? पॉजिटिव, इसलिए लिख दिया मैंने पॉजिटिव। और अगर 270 आपके फॉर्मूले में आता है तो आप क्या करते हो? चेंज। अगर 270 आपके फॉर्मूले में आता है तो आप क्या करते हो? चेंज। और चेंज कैसे करते हो? साइन कॉस में, कॉस साइन में। तो कॉस है तो फॉर्मूले में क्या आ जाएगा? साइन। साइन होता तो फॉर्मूले में क्या आएगा? कॉस। क्लियर हो रहा है सभी को, है ना? एक और चलिए बोलिए सिक्स नंबर। हाँ, <clears throat> साइन tan 360 माइनस थीटा। चलिए tan 360 माइनस थीटा, अगेन बोलिए 360 माइनस थीटा कौन सा क्वाड्रेंट है? 360 माइनस थीटा कौन सा है ना? पहला रूल क्या है? फाइंड साइन। तो 360 माइनस थीटा कौन सा क्वाड्रेंट? फोर्थ क्वाड्रेंट। कौन सा क्वाड्रेंट? फोर्थ। फोर्थ क्वाड्रेंट में tan की साइन क्या है? निगेटिव, क्योंकि वहां पर पॉजिटिव कौन है? कॉस। सो ये मैंने लिख दिया निगेटिव, ठीक है। अब क्योंकि 360 है तो 360 है तो हम क्या करते हैं? नो चेंज। 360 है तो हम क्या करते हैं? नो चेंज, यानी कि tan will remain in tan, यानी कि tan tan में ही रहेगा। सो, इसका मेरा आंसर कितना आएगा? Minus tan theta. I hope यहां तक कि सबको बहुत अच्छे से क्लियर होगा, हो गया होगा, पर मैं एक दो और ले लेता हूं। यहां पे देख लीजिए सेवन नंबर। हाँ अगेन बोलिए कॉस 360 प्लस थीटा, ठीक है, कॉस 360 प्लस थीटा। अब देखिए 360 प्लस थीटा कौन सा क्वाड्रेंट? फर्स्ट क्वाड्रेंट है ना। फर्स्ट क्वाड्रेंट में कौन पॉजिटिव है? बोले ऑल आर पॉजिटिव, वहां तो सबके सब पॉजिटिव है, तो फिर अपने आप कॉस की साइन भी वहां क्या हो गई? पॉजिटिव हो गई, ठीक है। और 360 है तो हम क्या करेंगे? नो चेंज। देखिए फिर बोलूंगा 360 माइनस थीटा रहने दो, 360 प्लस थीटा रहने दो, it is always been a means positive, sorry no change ही रहेगा। सो, कितना आ जाएगा? प्लस कॉस थीटा। एक लास्ट और देख लेते हैं आठ नंबर का, ठीक है। सो बोलिए <clears throat> अगेन बोलिए भाई, हाँ क्या आ गया है? एक आध फॉर्मूला और ले लीजिए। चलिए <clears throat> साइन 180 प्लस थीटा का ले लेते हैं, ठीक है, साइन 180 प्लस थीटा। अगेन बोलिए 180 प्लस थीटा कौन सा क्वाड्रेंट? थर्ड क्वाड्रेंट। पहला रूल क्या है? फाइंड साइन। तो 180 प्लस थीटा कौन सा quadrant? Third quadrant. Third quadrant में साइन की साइन क्या रहती है? थर्ड क्वाड्रेंट में साइन की साइन क्या है? निगेटिव, क्योंकि वहां पर पॉजिटिव कौन है? टैन और कॉट। तो साइन की साइन क्या रहती है? निगेटिव। ये लिख दिया मैंने निगेटिव। अब 180 है तो मेरे को क्या करना है? नो चेंज। नो चेंज का मतलब क्या करना है मेरे को कि sine will remain in sine. So मेरा इसका आंसर कितना आ जाएगा? Minus sine theta.
सो आई होप सबको इतना समझ में आया होगा। मैं फिर बोल रहा हूँ, ये थीटा, ये थीटा, ये थीटा, ये थीटा सेम है। मैं आपको बहुत सारी बातें इतनी डिस्कस की है। यहाँ पर मैंने कुछ आठ फॉर्मूले आपको बताए। मैं अभी आपको कुछ फॉर्मूले यहाँ पर होमवर्क के लिए देना चाहूँगा। आप यहाँ पर साइन, कॉस, टैन तीनों के कंप्लीट फॉर्मूले लिख के लाएंगे, लिखेंगे और मेरे को व्हाट्सअप करेंगे। फॉर्मूले लिखने कैसे है, किस ऑर्डर में, sine 90 minus theta, sine 90 plus theta, sine 180 minus theta, sine 180 plus theta, sine 270 minus theta, sine 270 plus theta, sine 360 minus theta, sine 360 plus theta. Sine के कितने हो गए, आठ। फिर कॉस के लिखेंगे ऐसे ही और टैन के भी लिखेंगे सेम ऐसे ही। साइन कॉस टैन के आप मेरे को डीएम करेंगे, ठीक है, नोट डाउन कर लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट चीज है।